जय हिंद दोस्तों। तो finally CISF constable tradesman, इसके अलावा head constable ministerial and ASI steno और इसके अलावा ड्राइवर, सभी के जो है आंसर की आप सभी जो है अब दोस्तों डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी को पता है कि आंसर की डाउनलोड करने में जो है अभी एक घंटा पहले आपको प्रॉब्लम आ रहा था, लेकिन अब जो है आपका प्रॉब्लम सॉल्व्ड हो चुका है। यानी कि अब जो है आप सभी आसानी से अपना आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं। कैंडिडेट रिस्पॉन्स का ऑप्शन जो है जिस समय लिंक आपका ओपन हुआ था उस समय जो है शो नहीं कर रहा था, लेकिन दोस्तों अब जो है आपका ऑप्शन आ चुका है। जो भी कैंडिडेट अभी तक चेक नहीं किए हैं आसानी से जो है आप सभी अब अपना आंसर की चेक कर सकते हैं, क्योंकि अब जो है इसका लिंक सही से काम कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, आंसर की चेक करने के लिए आपको जो आंसर की जो डाउनलोड का लिंक है उस पर जो है आपको आना होगा। जैसे कि ये लिंक पर जो है आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, लिंक हम इसका डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस पेज पर आप सभी आ सकते हैं, या ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम भी आप सभी टाइप कीजिएगा गूगल में और उसके थ्रू भी आप सभी इस लिंक पर आ सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको अपना रोल नंबर यहाँ पे फिल करना है। जो भी आपका रोल नंबर है उसे फिल कीजिएगा, then DOB अपना फिल कीजिएगा। इसमें जो है आपका डेट, मंथ और ईयर। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा फिल कीजिएगा, देन आपको लॉगिन पर जो है क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा। तो देखिए दोस्तों, आपको जो है जब आप लॉगिन कीजिएगा तो आप अपना क्रोम ब्राउजर जो है इसे डेस्कटॉप मोड में आप सभी कर लीजिएगा। यहाँ पे जो है आप सभी देखेंगे थ्री डॉट जो देख रहे हैं, इस पर क्लिक करके इसे डेस्कटॉप मोड में आप सभी कर लीजिएगा। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे अभी भी आप में से काफ़ी स्टूडेंट का सवाल होगा कि इसमें यहाँ पे personal details, admit card, objection form और कैंडिडेट जो है रिस्पॉन्स का ऑप्शन नहीं है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे कैंडिडेट रिस्पॉन्स का ऑप्शन है। यहाँ पर देखेंगे ऑल का जो एक ऑप्शन आप सभी यहाँ पर देख रहे हैं, ऑल यहाँ पे लिखा है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे कैंडिडेट रिस्पॉन्स आपका आ गया, तो इस पर आप सभी क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप सभी देखेंगे यहाँ पे कैंडिडेट रिस्पॉन्स आपका शो करने लगा, इस पर आप फिर से क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे to download your response sheet for, यहाँ पे देखेंगे CISF तीस एंड इकतीस अक्टूबर को जो एग्जाम हुआ है, और यहाँ पे क्लिक here, तो जो हेयर आप सभी यहाँ पर देख रहे हैं इस पर आप सभी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपका आंसर की यहाँ पे डाउनलोड हो गया, आप सभी देख सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर की आपका डाउनलोड हो गया। अब आप सभी यहाँ पे अपना मिलाइए, जैसे कि ये जो प्रश्न है इसका जो आंसर है CISF के तरफ से एक बताया गया है, ऑप्शन नंबर ए, और जो कैंडिडेट ऑप्शन चूज किया है वो भी एक ही है, तो इसका मतलब कि ये सही है। तो इस तरह से आप सभी अपना चेक कीजिए और कमेंट में बताइए कि कितना प्रश्न सही हुआ है। मैंने दोस्तों आप सभी को बता दिए हैं, इसका जो प्रॉब्लम है वह सॉल्व हो गया है, अब आप सभी आसानी से चेक कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर जो है चेक कर सकते हैं, या ऑनलाइन सरकारी जॉब जो इस पर भी विजिट करके आप सभी चेक कर सकते हैं। ये मेरा ही ऑफिशियली साइट है।
तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में है और वीडियो पसंद आया हो तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के वीडियो आपको चैनल पर देखने को मिलते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।